नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आपका हमारे YouTube channel में। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे आधार कार्ड विभाग में बम्पर भर्ती के बारे में। जी हाँ दोस्तों, आपके काफ़ी अच्छे पदों पे वैकेंसी निकल चुकी है, ऑल इंडिया लेवल की वैकेंसी रहने वाली है। आवेदन आप कर सकते हैं दोस्तों। इसमें 10वीं पास, 12वीं पास और ग्रेजुएट कैंडिडेट्स के लिए वैकेंसी निकल चुकी है। और दोस्तों जो वैकेंसी रहने वाली है उसमें आपके computer operator, customer helpline operator के पदों पर आपकी वैकेंसी निकल चुकी है। पूरा डिटेल में एक बार इस वैकेंसी के बारे में जान लेते हैं। तो दोस्तों आधार कार्ड विभाग की तरफ से यहाँ पे ऑनलाइन यहाँ पे कस्टमर हेल्पलाइन ऑपरेटर और कंप्यूटर ऑपरेटर की जरूरत पड़ेगी। इसके लिए यहाँ पे ऑफिशियल नोटिफिकेशन निकाला गया है। दोस्तों आप आवेदन कर सकते हैं ऑनलाइन जाके। ऑनलाइन आवेदन करने के लिए आपको यहाँ पे 25 तारीख का वेट करना पड़ेगा और तब से जाके आपके आवेदन स्टार्ट हो जाएंगे। ऑफिशियल नोटिफिकेशन आप यहाँ पे वेबसाइट से जाके डाउनलोड कर सकते हैं, पूरा डिटेल में आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। तो दोस्तों इस वैकेंसी के बारे में पूरी अपडेट जान लेते हैं, बिना किसी देरी के अब करते हैं वीडियो को स्टार्ट। दोस्तों आधार कार्ड विभाग में आपकी बम्पर भर्ती निकल चुकी है। आपकी 12,000 से ज़्यादा पदों पे वैकेंसी रहेगी। W W dot U I D A I dot G O V dot in इसकी ऑफिशियल वेबसाइट रहेगी, वहाँ पे आप जाके आवेदन कर सकते हैं। दोस्तों कंप्यूटर ऑपरेटर और कस्टमर हेल्पलाइन ऑपरेटर के पदों पे आपकी वैकेंसी रहेगी। वैकेंसी ऑल इंडिया लेवल की रहने वाली है, ऑनलाइन आपको आवेदन करना पड़ेगा। वैकेंसी के लिए दोस्तों सबसे पहले बात करेंगे कंप्यूटर ऑपरेटर की। तो U R, O B C, E W S, S C, S T और एक्स सर्विसमैन की टोटल मिला के आप पोस्ट चेक कर सकते हैं। ऐसे यहाँ पे कस्टमर हेल्पलाइन ऑपरेटर की भी यहाँ पे कैटेगरी वाइज पोस्टें बता रखी है। दोस्तों कुछ पोस्टें आपकी परमानेंट रहेगी तो कुछ पोस्टें आपकी टेम्परेरी भी रह सकती है। जी हाँ दोस्तों, आपको यहाँ पे पूरी वैकेंसी के बारे में अपडेट दे देता हूँ। जैसे कि एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, कंप्यूटर ऑपरेटर के लिए 12वीं पास होना जरूरी है मिनिमम, यहाँ पे लोकल लैंग्वेज का नॉलेज भी आपको होना जरूरी है। दूसरे नंबर पे customer helpline operator 12th pass मांगा गया है। और इसके अलावा बाद में हम बात करेंगे सिलेक्शन प्रोसेस की। सिलेक्शन प्रोसेस आपका दो फेज के अंदर होगा। रिटन एग्जामिनेशन आपका कंडक्ट करवाया जाएगा, उसके बाद में आपकी टाइपिंग और एफिशिएंसी टेस्ट, स्किल टेस्ट भी आपका कंडक्ट करवाया जाएगा। टाइपिंग के अंदर आपको यहाँ पे मिनिमम 40% लाना जरूरी दोनों सेक्शन के अंदर, हिंदी और इंग्लिश दोनों में ही आपके यहाँ पे टाइपिंग कंडक्ट करवाई जाएगी। इसके बाद में हम बात कर लेते हैं एज लिमिट क्राइटेरिया के। तो दोस्तों यहाँ पे मैक्सिमम 40 साल का रखा गया, मिनिमम यहाँ पे 18 साल होना जरूरी है। दोस्तों अगर एज रिलैक्सेशन की बात की जाए तो एस सी एस टी को 5 साल का, ओबीसी को 3 साल का और पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट को 10 साल का रिलैक्सेशन दिया जाएगा। आवेदन कैसे करना है इसके लिए मैं आपको बता दूं कि ऑनलाइन आवेदन आप कर सकते हैं। 25 तारीख से आपके आवेदन स्टार्ट हो जाएंगे। 25 जनवरी से लेकर के 15 फरवरी आपकी लास्ट डेट रहेगी, उसके पहले पहले आप आवेदन कर सकते हैं। और दूसरा कोई भी अदर मोड आपका यहाँ पे एप्लीकेबल नहीं होगा, ऑनलाइन मोड ही आप यहाँ पे आवेदन कर सकते हैं। ऑफिशियल वेबसाइट पे आपको विजिट करना पड़ेगा, वहां पे जाके आपको यहाँ पे अपने रजिस्टर करना पड़ेगा मोबाइल नंबर और आईडी से। उसके बाद में वापस से लॉगिन करने के बाद में सारा डिटेल में आपको फॉर्म फिल करना पड़ेगा। ये आपका प्रोसेस रहने वाला है। इसके अलावा डॉक्यूमेंट्स कौन कौन से अपलोड करने पड़ेंगे आपको, रिसेंट फोटोग्राफ, सिग्नेचर और लेफ्ट थंब इंप्रेशन आपको यहाँ पे अपलोड करना पड़ेगा। और दोस्तों अगर एप्लीकेशन फीस की हम बात करें तो you are, E W S और यहाँ पे ओबीसी कैंडिडेट को 450 रुपये यहाँ पे फीस के जमा कराने पड़ेंगे और एस सी एस टी और पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट को 250 रुपये फीस के जमा कराने पड़ेंगे। ऑनलाइन मोड आपका रहेगा, फीस का पेमेंट भी आपको ऑनलाइन ही करना पड़ेगा। ऑल इंडिया लेवल की वैकेंसी रहेगी, मेल और फीमेल दोनों ही कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं। दोस्तों काफी अच्छा सुनहरा मौका अगर आप यहाँ पे गवर्नमेंट जॉब की तैयारी कर रहे हो तो, तो आवेदन जरूर कीजिएगा। अब मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में एक नई अपडेट के साथ में, तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों।